हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Photoshop के 10 ऐसे एसेंशियल shortcuts के बारे में जो आपके डे टू डे की लाइफ में बहुत काम आएंगे और आपके डेली के वर्क स्पेस को बहुत ही इंप्रूव कर देंगे, यानी कि आप बहुत ही स्पीडली काम कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं सीधा Photoshop में। तो सबसे पहला shortcut है हमारा वो है दोस्तों टैब की। तो टैब की की मदद से हम क्या कर सकते हैं, हम अपने स्क्रीन पे जितने भी डिस जितना भी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उन्हें रिमूव करना है, यानी कि राइट साइड में अगर आप देखें तो सारा जो कलर पैनल है, स्विचेस पैनल है, प्रॉपर्टी पैनल है, लेयर पैनल है, इन सबको हम चाहते हैं कि रिमूव होकर सिर्फ हमारा इमेज हमें दिखाई दे। तो हम टैब की प्रेस करेंगे और आप देखोगे कि हम यहाँ पे सेमी फुल स्क्रीन मोड पे आ गए हैं। देन हम टैब की को दोबारा प्रेस करेंगे तो हमारे जो प्रॉपर्टी पैनल और टूल बार है वो वापस यहाँ पे रिप्रेजेंट हो रहे होते हैं। इसी के साथ अगर मैं चाहता हूँ कि मेरा टूल बार यहाँ पे रहे लेकिन बाकी सारी चीज़ें गायब हो जाएँ, तो मुझे शिफ्ट के साथ में टैब को प्रेस करना है। तो मेरा टूल बार अब आप देखोगे यहाँ पर प्रेजेंट है, लेकिन बाकी यहाँ राइट साइड का जो प्रॉपर्टी बार था वो यहाँ से गायब हो गया है। वापस लाने के लिए शिफ्ट के साथ फिर से टैब दबाऊंगा तो ये वापस आ जाएगा। देन हमारा थर्ड जो shortcut है वो भी लगभग इसी के सिमिलर है, लेकिन वो हमें फुल स्क्रीन करने में मदद करता है। तो हमें कीबोर्ड पे सिर्फ एफ प्रेस करना है। जैसे ही हम एफ प्रेस करेंगे तो पहली बार जब हम एफ प्रेस करेंगे तो सेमी फुल स्क्रीन होगा, देन दोबारा से एफ प्रेस करेंगे तो कम्प्लीटली फुल स्क्रीन हो जाएगा, यानी सारी चीज़ें गायब हो जाएंगी और सिर्फ हमारे सामने जो दिखाई दे रहा होगा वो हमारी इमेज होगी। और वापस लाना है तो मुझे फिर से कीबोर्ड पे एफ प्रेस करना है तो वापस से मेरा वर्क स्पेस नॉर्मल हो जाएगा। तो एफ की जो है ये हमारा थर्ड shortcut है। देन फोर्थ shortcut जो है दोस्तों वो हमारे लिए बहुत काम आता है जब हम ब्रश का उपयोग कर रहे होते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे अभी ब्रश टूल बार लूँ तो ये मैंने यहाँ पे ब्रश टूल बार लिया और यहाँ पे मैंने कलर यहाँ से मैं भी कोई सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो मैंने यहाँ रेड कलर ले लिया। अगर मुझे ब्रश का साइज़ बढ़ाना है तो मुझे यहाँ ऊपर प्रॉपर्टी बार पे ब्रश के उस पर जाके यहाँ से जो साइज़ मैं इंक्रीज और डिक्रीज करता हूँ इसको मैं यहाँ कीबोर्ड से भी कंट्रोल कर सकता हूँ। तो यहाँ पे अगर मुझे जैसे मैं पहले बार ब्रश चलाऊंगा तो ये मेरा साइज़ है, अगर मैं चाहता हूँ इसको इंक्रीज़ करना तो मुझे कीबोर्ड पर ब्रैकेट ओपन की को सिर्फ प्रेस करना है और ये मेरा साइज़ इंक्रीज होता जा रहा है। और अब आप देखोगे काफ़ी बड़ा ब्रश का साइज़ मेरा हो गया है। वापस छोटा करना है तो ब्रैकेट पे ब्रैकेट क्लोज की दबाऊंगा तो ब्रैकेट क्लोज छोटा, ब्रैकेट ओपन बड़ा। तो इस तरह से यहाँ मैं साइज़ को कंट्रोल कर सकता हूँ। इसी के साथ में अगर मैं चाहता हूँ कि मेरा ब्रश का सॉफ्टनेस भी मैं कीबोर्ड से कंट्रोल कर पाऊँ तो उसके लिए भी एक shortcut है। शिफ्ट के साथ में मुझे ब्रैकेट ओपन और ब्रैकेट क्लोज की को दबाना होता है। तो शिफ्ट के साथ में जब ब्रैकेट ओपन की को दबाता हूँ मैं तो ये मेरा ब्रश को हार्ड राउंड कर देता है, यानी कि अब मेरे ब्रश का सारा सॉफ्टनेस खत्म हो गया है। देन अगर मैं शिफ्ट के साथ में ब्रैकेट क्लोज की दबाता हूँ तो ये मेरे ब्रश को सॉफ्ट कर देता है। तो ये मेरा ब्रश जो है हंड्रेड परसेंट पूरी तरह से सॉफ्ट राउंड हो गया है। हार्ड राउंड करना है तो ब्रश का शिफ्ट के साथ में ब्रैकेट ओपन की को दबाऊंगा और ये मेरा हार्ड राउंड हो गया। देन एक और हमारे पास shortcut है इसके बाद, ये भी हमारे ब्रश को कंट्रोल करने में काफ़ी हेल्प करता है, लेकिन हमें इसके लिए सिर्फ कीबोर्ड पे कंट्रोल और ऑल्टर प्रेस करना होता है। कीबोर्ड पर मैं जैसे ही कंट्रोल और ऑल्टर प्रेस करूंगा, देन जैसे ही मैं माउस से क्लिक करता हूँ तो अब मेरे सामने जो मेरे ब्रश का साइज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा होता है। अप और डाउन में करूँगा तो मैं इसको सॉफ्ट कर सकता हूँ और हार्ड कर सकता हूँ, लेफ्ट और राइट करूँगा तो मैं इसका बड़ा और छोटा साइज़ कर सकता हूँ। तो अप और डाउन में सॉफ्ट और हार्ड, लेफ्ट और राइट में इंक्रीज और डिक्रीज हम साइज़ कर सकते हैं। ये हमारा कब काम करता है, जब हम कीबोर्ड पे कंट्रोल और ऑल्टर को प्रेस करके रखते हैं। तो ये भी सबसे इंटरेस्टिंग shortcut है जिससे कि हम ब्रश के साइज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये जो मैंने आपको बताया ये था हमारा shortcut नंबर सिक्स। अब हमारे पास आता है shortcut नंबर सेवन। तो shortcut नंबर सेवन जो है वो है हमारे कीबोर्ड पे डी की। तो डी की क्या करता है बेसिकली दोस्तों, जो भी कलर अगर मैंने यहाँ पे अभी जैसे फोरग्राउंड में मेरा रेड कलर है और बैकग्राउंड में अगर मेरे पास में कोई दूसरा कलर सेलेक्ट है, अगर मैं चाहता हूँ इसको डिफ़ॉल्ट कलर करना तो मुझे कीबोर्ड पे प्रेस करना है डी, और जैसे मैं डी प्रेस करूँगा यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कलर रिप्रेजेंट हो रहे होते हैं। इसके बाद हमारा है आठवें नंबर का shortcut. तो आठवें नंबर का shortcut जो है हमारा वो है दोस्तों कीबोर्ड पे सिर्फ हमें एक्स प्रेस करना है। इससे क्या होता है, एक्स प्रेस करने से हम यहाँ पे फोरग्राउंड और बैकग्राउंड के जो कलर हैं इनको शफल कर सकते हैं। यानी कि फोरग्राउंड में मेरा अभी ब्लैक कलर है, बैकग्राउंड में अभी मेरा व्हाइट कलर है। जैसे मैं कीबोर्ड पर एक्स प्रेस करूँगा मेरा फोरग्राउंड का कलर शफल होकर नीचे ब्लैक कलर नीचे चला जाएगा। यानी कि यहाँ पे जो टॉगल करते हैं ना हम कलर, इसके लिए जो यहाँ पे shortcut है वो हम कीबोर्ड पे प्रेस करेंगे एक्स और इसको हम शफल कर सकते हैं। तो ये हमारा काफ़ी हेल्प करता है जब हम दो कलर में काम कर रहे होते हैं। बेसिकली जैसे अगर मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए सिलेक्ट कर लूँ रेड और ग्रीन कलर, और मैं यहाँ दो कलर से पेंट कर रहा हूँ। पहली बार में मैं रेड कलर से पेंट करता हूँ, देन मैं एक्स प्रेस करूँगा और मेरा कलर चेंज होकर ग्रीन हो गया। देन मैं एक्स प्रेस करूँगा, देन मेरा कलर चेंज होकर रेड हो गया। तो जब मैं दो कलर के बीच में काम कर रहा होता हूँ और उन्होंने मुझे उसे बार बार शफल करना है तो उसके लिए मैं एक्स की हेल्प काफ़ी हेल्पफुल shortcut है, ये हमारे काफ़ी काम आता है। यह है हमारा shortcut नंबर नाइन और ये हमारी हेल्प करता है। हमें कीबोर्ड पर प्रेस करना है कमांड या कंट्रोल, देन हमें माइनस और प्लस प्रेस करना है। तो इसकी हेल्प से बेसिकली हम जब माइनस और प्लस प्रेस करते हैं तो हमारा स्क्रीन जो है वो जूम इन और जूम आउट हो रहा होता है। तो यहाँ पे मुझे अगर अपने इमेज को जूम करना है तो कमांड के साथ में या कंट्रोल के साथ में प्लस दबाना है, जूम आउट करना है तो कमांड के साथ में कंट्रोल माइनस दबाना है। कंट्रोल माइनस और कंट्रोल प्लस की मदद से मैं जूम इन और जूम आउट कर सकता हूँ। और अगर मुझे फिट स्क्रीन करना है तो मुझे कमांड के साथ में ज़ीरो दबा देना है, तो मेरा स्क्रीन पे फिट हो जाएगा इमेज। तो ये हमारे जूम इन और जूम आउट के shortcuts थे। अगला जो shortcut है वो है हमारा टेंथ नंबर का shortcut, और ये भी हमारा सबसे इंटरेस्टिंग shortcut है। तो मैं जब जूम लेवल पे काम करता हूँ, यानी कि इस तरह से आप जूम लेवल पे जब काम कर रहे हैं, अब मैं चाहता हूँ कि मेरा इमेज को मैं मूव करना चाहता हूँ, मुझे यहाँ जाके हैंड टूल लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं सिर्फ अपने कीबोर्ड पे स्पेस बार दबाऊंगा और मेरा टूल जो भी होगा वो हैंड टूल में कन्वर्ट हो जाएगा और इस तरह से मैं अपने इमेज को यूँ मूव कर सकता हूँ। तो ये काफ़ी हैंडी shortcut है। जब हम जूम लेवल पे काम कर रहे होते हैं और हमें अपने इमेज को मूव करना है तो हम कीबोर्ड पे स्पेस बार दबाएंगे और इस तरह से हम जब मूव करेंगे तो हम इमेज पे नेविगेट कर पाते हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे 10 एसेंशियल shortcuts जिनकी मदद से आप डे टू डे के आपके काम को बहुत ही फास्ट अप कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये shortcut पसंद आए होंगे और इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।